पाकिस्तान में लॉकडाउन को 14 अप्रैल तक बढ़ा दिया गया है और ये कहा गया है कि इस दौरान अथॉरिटीज़ जो हैं वो सिचुएशन को रिव्यू करती रहेंगी और रिस्ट्रिक्शंस को उसी वक्त उठाया जाएगा जबकि ये तसल्ली हो जाएगी कि अब कोरोना के हवाले से सूरत हाल काबू में है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कुछ रोज़ पहले एक स्पेशल वॉलंटियर फोर्स बनाने का की अनाउंसमेंट की थी और ये फोर्स बनाई जा रही है ताकि जो अथॉरिटीज़ हैं उनको हेल्प आउट किया जा सके इस कोरोना की सिचुएशन में। और अब प्राइम मिनिस्टर के एक एडवाइज़र जो हैं उन्होंने ये दावा किया है कि 90,000 जो नौजवान हैं, यंगस्टर्स हैं, वो इस फोर्स का हिस्सा बनने के लिए ख़ुद को रजिस्टर करवा चुके हैं। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक नया इकनॉमिक इनिशिएटिव शुरू किया है, एहसास इमरजेंसी इनिशिएटिव के तहत पूरे मुल्क में 12 मिलियन फैमिलीज़ को बारह हज़ार रुपये का वजीफ़ा दिया जाएगा। ये वो लोग हैं जिनका कि कारोबार कोरोना की वजह से मुतासर हुआ है। पाकिस्तान में डेली बेसिस पर नई हेल्थ फैसिलिटीज़ बनाई जा रही हैं। इसके अलावा जो फ्यूमिगेशन है, अवेयरनेस कैंपेन्स हैं, वो चल रही हैं और डेली बेसिस पर ही तकरीबन सैकड़ों लोगों की गिरफ़्तारियाँ भी हो रही हैं सेक्शन 144 को वायलेट करने पे। लेकिन इसके बावजूद अभी भी अथॉरिटीज़ के लिए सबसे बड़ा चैलेंज सोशल डिस्टेंसिंग को इन्फोर्स कराना ही है और बहुत सी वार्निंग्स के बावजूद, डराने धमकाने के बावजूद भी बैंक्स के बाहर और ग्रॉसरी स्टोर्स के बाहर लोगों की भीड़ दिखाई देती है। पाकिस्तान में फ़्लाइट ऑपरेशंस जो हैं वो सस्पेंडेड हैं, लेकिन इसके बावजूद कल जो है ख़ास तौर से दो फ़्लाइट्स को टोरंटो जाने की इजाज़त दी गई और ये फ़्लाइट्स जो है तकरीबन 600 जो कैनेडियन सिटीज़न हैं जो पाकिस्तान में फंसे हुए थे उनको वापस लेकर गई हैं। जो फ़्लाइट्स हैं पाकिस्तान में वो 11 अप्रैल तक जो है वो सस्पेंड रहेंगी।